कानी बहु वह से बहुत तो सही है आपकी अब इतना पैसा है जमीन जायदाद है आप भी क्या करेंगे साप कोच उसे ही देंगे ना बिल्कुल ठीक पैजान आपने बस बेटी की शादी और सारी जायदा उसके नाम पापा बिना दे के हां कर दीजिए ना इतना अच्छा रिष्टा फिर शादी करने को तयार हूँ अब तो मैं उसका चेहरा सीधे शादी के बाद ही देखूंगा और इस तरह रागव नैना का चेहरा नहीं देखता और उससे शादी कर लेता है शादी के बाद अपने सुहाग रात पर जब रागव उठाकर देखता है तो नैना की आंके बंद थ इससे पहले कि नैना अपनी आखे खोलकर रागो की तरफ देखती और रागो नैना को पूरी तरह से देख भी नहीं पाया अगले सुबर नैना रागो के लिए नाश्ता बना कर लेकर आई अरे ये क्या आधा पराठा सीखा हुआ है और आधा बिल्कुल कच्चा ये तुमने क्या किया नैना बहुत तुमने क्या आधा पराठा तवे से नीचे लटका कर रखा था जो आधा सीखा है और आधा कच्चा देखो हमारे घर मेन बववों को बेटी की तरह रखा जाता है और फिर तुम तो इतना सारा माल लेकर आई हो गुंगट डाल कर रखने के कोई जरूरत नहीं है अहाँ नैना पापाजी ठीक कह रहा है तुम तो आराम से रहो अपना इगर समझो नैना अचानक से अपना गुंगट उठा लीती है अरे ये क्या पापा नैना की तो एक आँख फूटी हुई है नाम से नैना लेकिन यह तो निकली मेरे साथ दोखा हुआ है दोखा बना दिखा है अपने काणी लड़की मेरे जंग भ्यादी मुझे काणी भी मिना ही चाहिए मुझे अभी ओम प्रकाश्ची से बट करनी पड़ी आखिर उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्या क्यों उन्हों प्रकाश को अपने घर बलाते है पापाजी यह आपने क्या किया शादी से पहले बताया क्यों नहीं कि नैना की आँखों में परिशानी है अरे आप भी ने तो लड़की देखने से मना कर दिया था अरे लेकिन आप बता तो सकते थे आपको तो हमारी बेटी की प्रापर्टी चाहिए थी वो भी पूरी की पूरी अब क्या हुआ अगर उसे आदा दिखारी तो आपको पूरी मिल गई ना यह क्या बाद हुई मेरी शादी प्रापर्टी से नहीं आपकी बेटी से हुई है अब ये तो पहले सोचना चाहिए था तब तु मेरी प्रॉपर्टी देखकर तुम्हारे जबान लप लपा रही थी लेकिन मैं कानी लड़की को अपने भीवी मना कर नहीं रख सकता पापा कुछ कर ये ना आ करता हूं करता हूं अगर तुमने मेरी बेटी से शादी तोड़ी ना तो जो भी प्रॉपर्टी मैंने तुम्हें दी है वो तो पूरी की पूरी वापस ले ही लूँगा और आधी प् क्यों लेंगे आप इसलिए क्योंकि मेरी बेटी को आधा नजर आता है और उसकी नजर अभी तक तुम्हारी आधी जाएदाद परीपड़ी है अब तुम उसे घर से निकालोगे तो कुछ तो लेकर जाएगी ना और अगर हम आपकी बेटी को अपने घर की बहु बना कर कोखा दो तो उसके पास कुछ तो रहे जो पती का हो वैसर मेरे पास तो बहुत कुछ है लेकिन अपने पती की कोई निशानी को उसके पास होनी चाहिए न अब अगर तुम्हेimir कोषा तुम्हें प्राउपटी भी कानी ही मिलेगी पूरी नहीं, जमा है राजा। किशोरी लाल और रागव समझ चुके थिके वो बुरी तरफ हस चुके हैं, और अब उनके चारा नहीं है। अब समझ में आया ना, लालच बुरी बला होती है, एक तो तुम्हें प्रावपर्टी मिली, ऊपर से बीवी मिली, उसमें तुम्हें नकरे भी दिखाने है, आए बड़ी, चिपचाप बैठो तुम्हें, कुछ दिनों के बाद, नैना रागो की कार लेकर बाजार खुमने नि कार से रगड़ती हुए निकल गई, अब मैं क्या करूँ बताओ, आप इस अची कराने के पैसे कौन देगा तुम्हारे पापा, तुम्हें मुझसे इस तरह से बात की, अब रागो की शिकायत उम प्रकाश को कर देती है, देखो रागो, अब जो मेरी आधी प्रापर्टी तुम्हारे पास थी न, उसमें से आधी और में लेकर जाओंगा, क्योंकि तुमने मेरी बेटी को डाटा, आरा नहीं ने पापाची गलती होगी, माफ़ कर दो, गलती की तो कोई गुंजाईश ही नहीं, अगली बार मेरी बेटी को डाटा, तो बची हुई आधी में से आध हिस्सा लेकर अपना सारा माल वापस ले गया, और राघो को कानी भीवी से काम चलाना पड़ा, भे लालज वाकई में बरी बला है